आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले एक अपील, देश भर में 18 साल से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों में निःशुल्क कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवा श्रोताओं से आग्रह है कि टीका जरूर लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। जब तक आवश्यक न हो घर से बाहर न निकलें और सुरक्षा के तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड संबंधी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय helpline number zero double one two three nine seven eight zero four six और वन जीरो सेवन फाइव पर संपर्क करें। अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रीय टीकाकरण अभियान के अंतर्गत देश में अब तक तिरसठ करोड़ नौ लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। कल तिहत्तर लाख अस्सी हजार से अधिक टीके लगाए गए। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि देश में स्वस्थ होने की दर सत्तानवे दशमलव पांच तीन प्रतिशत हो गई है। इधर प्रदेश में आज कृष्ण जन्माष्टमी होने से कोविड नाइन्टीन टीकाकरण सत्रों का आयोजन अब कल इकतीस अगस्त को होगा। रविवार को प्रसारित प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के कार्यक्रम मन की बात ने मध्यप्रदेश में नया रिकॉर्ड बनाया है। यहां पैंतालीस हजार स्थानों पर इस कार्यक्रम को सुना गया और बीस लाख से अधिक लोग इससे जुड़े। ओएमजी बुक ऑफ रिकॉर्ड्स की ओर से इससे संबंधित प्रमाण पत्र प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा को सौंपा गया। जबलपुर स्थित रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय में अब छात्र रामचरित मानस, गर्भ संस्कार के साथ कृषि की पढ़ाई भी कर सकेंगे। कुलपति प्रोफेसर कपिलदेव मिश्रा के मुताबिक नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत युवाओं को रोजगार से जोड़ने के लिए आधा दर्जन नए कोर्स तैयार किए गए हैं। मटेरियल करेक्टराइजेशन में सर्टिफिकेट कोर्स की शुरुआत की गई है। जिम इंस्ट्रक्टर का कोर्स पहले ही शुरू किया जा चुका है। भाजपा की पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष स्वर्गीय कुशाभाऊ ठाकरे के जन्म शताब्दी वर्ष को पार्टी संगठन पर्व के रूप में मनाएगी। स्वर्गीय ठाकरे जी की आज जयंती पर पूरे प्रदेश में आदरांजलि कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इसके अलावा प्रदेश के प्रत्येक मंडल और बूथ केंद्रों पर आयोजित कार्यक्रमों में स्वर्गीय ठाकरे जी को पुष्पांजलि अर्पित की जा रही है। प्रदेश भर में जन्माष्टमी का पर्व परंपरागत धार्मिक उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। इस दौरान कोविड दिशा निर्देशों का पालन भी किया जा रहा है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री ने जन्माष्टमी के अवसर पर लोगों को शुभकामनाएँ दी हैं। होशंगाबाद के सभी देवालयों में भजन कीर्तन के आयोजन के साथ ही जन्मोत्सव की तैयारी अंतिम चरण में है। शिवपुरी में आज कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए श्रीकृष्ण जन्माष्टमी का पर्व मनाया जा रहा है। आगर मालवा में विभिन्न स्थानों पर मटकी फोड़, श्री कृष्ण बनो जैसी प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया है। खंडवा के मंदिरों में भगवान कृष्ण की आकर्षक झांकियाँ सजाई जा रही हैं। सतना जिले में जन्माष्टमी का पर्व हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है।
टोक्यो पैरालंपिक में आज का दिन भारत के लिए स्वर्णिम दिन रहा। महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल निशानेबाजी में अवनी लखेरा ने स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रच दिया है। वहीं पुरुषों के डिस्कस थ्रो में योगेश कथुनिया ने चौवालीस दशमलव तीन आठ मीटर चक्का फेंककर रजत पदक देश के नाम किया। भाला फेंक स्पर्धा में देवेंद्र झाझरिया ने रजत पदक और सुंदर सिंह गुर्जर ने कांस्य पदक देश के नाम किया। इससे पहले कल भारतीय खिलाड़ियों ने दो रजत और एक कांस्य के साथ तीन पदक देश के नाम किए थे। सरकार ने भारत से रवाना होने वाली और आने वाली निर्धारित अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक उड़ानों पर रोक तीस सितंबर तक बढ़ा दी है, लेकिन सक्षम अधिकारी की अनुमति से प्रति मामले की स्थिति के आधार पर कुछ चुनिंदा मार्गों पर निर्धारित अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों का संचालन हो सकता है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। राज्यपाल मंगुभाई पटेल ने आज उज्जैन में भगवान महाकाल के दर्शन किए। होशंगाबाद जिले में 11 सितंबर को नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया जाएगा। जबलपुर जिले के जमुनिया गांव में कल आकाशीय बिजली गिरने से एक किशोर समेत तीन लोगों की मौत हो गई। सतना पुलिस अधीक्षक धर्मवीर सिंह ने अपराध नियंत्रण की दिशा में प्रभावी कदम उठाने के निर्देश दिए हैं। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।